है या दोस्तों आपका स्वाब था इन्यूजर मेरे चैनल के शाथ खिंग हैं अब अब बटन होगा उसको दबाएए मिलाओं को सब्सक्राइब किजेश उसको दबाएए उसको क्लिक कीजिए मेरे यह चैनल को सब्सक्राइब की जे मुझे आपका शपूर्ट मिलता रहेगा म सब्सक्राइब तरोंगा तो आज की निए कुछ ऐसी है कि सरकार ने डिजिटल पेमेंट को बढ़ावाद देने के लिए एक नया एप लांच किया है उससे बोलते हैं आधार पैप तो इसमें इसको सिर्फ प्राइवेट सेक्टर के आईडी एससी बैंक के इसमें जोड़ा ग है तो सबसे शक्षीत तरिका है सबसे सेफ तरिका है है तो इसके लिए इसमें क्या होना चाहिए है आपका जो आधार है वो आपके बैंक अकांट से लिंक होना चाहिए और आप इसे गूगल प्ले स्टोर से आके डाउनलोड कर सकते हैं और यह इसको ट्राइल किया गया है, ट्राइल करने के बाद इसे लांच किया गया है तो जो दुकांदार होगा उसके पास स्मार्टफोन ह होना चाहिए उसमें आधार पे का एप्लिकेशन होना चाहिए और उस आधार पे में जो दुकांदार का है उसमें आपका IDFC में उसका एकांट होना चाहिए फिर क्या होगा फिर आप जो सामन खरीदेंगे जितने का सामन खरीदेंगे उतने का वह अपने उसमें अपने यह सीधी सीधी आपकी पेमेंट आपके एकाउंट से कड़ेगी तो कुछ ऐसा है तो सबसे इजी तरीका है आधार पे एप तो आप इसे ट्राई कीजिए अगर आपको और जानकरी चाहिए तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रहा हूं आप पर उस पर क्लिक की आपको इससे जूड़ी दस बात आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन पर जाकर तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं डिस्क्रिप्शन में आपको दस चीज़ें में बताई कि यह प्लेस्टों से आकर डाउनलोड कर सकते हैं मर्चेंट के पास आपको सबसे प पड़ेगा देखते हैं कितने आगे पड़ेगा आधार पर भीम एप तो लॉंच कर चुकिए सब्सक्राइब आधार पर लॉंच किया है जो प्राइविट सेक्टर का नया बेंगे आई डी एक सी बेंग उसके साथ उन्होंने मर्च करके उसको लॉंच किया है तो आपका आध कीजिए गुगल स्टोर पर जाएए और डाउनलोड की जा अधार पर और उसका फायदा उठाई है तो मेरे चैनल का सब्सक्राइब कीजाएगा सब्सक्राइब कीजिए लाइक की और शेयर कीजिए मैं आपको सारे जानकारी डिस्रिप्शन में दे रहा हूं डिस्रिप्श